नमस्कार मित्रो संदीब कुमा शर्मा तकनिक मित्रों के साथ आपका दूस्त हभीश आपके साथ कैसे मित्रों आशा बहुत अच्छे होंगे सबसे वहले दो सुचना आप जनो बुझे हमारा प्रोग्राम होगा एफम रेडियो पर तो जरू सुनिएगा आप अपनी आप अब हम बात करते हैं बाकी आज के वीडियो की अगर हम समझें तो आज हम बात करने वाले हैं विंडोस 11 की सेंच के बारे में कुछ ऑप्शन विंडोस 11alten lahe कि सेटिंग में कुछ इंटर फेस उसका नए तो आये देखते किस तरह का एंटरफेस है विंडोज आई को प्रेस करने से आप विंडोज की सेटिंग को खोल पाएंगे अगर क्विक सेटिंग करेंगे अदर तो आपको मिल जागा जैसे एंड्रोइड में मिलता है पहला आपको सिस्टम को ऑप्शन मिलता है इसके अलावा सबसे पहला है सिस्टम बटन 101 यह डेक्स्टॉप का नाम है आप इस डेक्स्टॉप का नाम चेंज कर सकते हैं यहां पर माइक्रोसोफ्ट 365 के जो बैनिफिट से वो बताए गये हैं यह वन ड्राइब बैकप फाइल का ओप्शन दिया गया है यह विंडोज अपडेट अटेंशन नीडेट मड़न डिस्प्लें पहला है डिस्प्ले अब यहां पर ऑप्शन शुरू हो जाते हैं सिस्टेम के पहला डिस्प्लेए होता है जुसरा साउन है इस्टान नूटिफिकेशन है जो होता है फोकस पांच हमें पावरेंड बैटरी विए पिर अस्टोरेज इंघ्वयज है अग्रन अब्स्टरी रि डिस्प्ले पर चलते हैं डिस्प्ले पर एंटर करेंगे ब्राइटनेस है आप इसको कम या ज्यादा आपने इसाब से कर सकते हैं यहां से ब्राइटनेस को आप कम या ज्यादा कर सकते हैं यह क्या है वार्बर कलर जब आप रात को देखते हैं आखो पर चुबन नहीं हो इसलिए ब्लू लाइट का इस्तवाल किया जा सकता है यहां से मोर का ओप्शन मिल जाएगा HDR अगर आप यूज करते हैं तो इसके लिए है यहां आप स्केल चेंज कर सकते हैं एट 150 यादी बड़ा भी कर सकते टेक्ट को बड़ा दिखाना चाहें तो इससे चेंज किया जा सकता है जैसा करना चाहें आप एक्स पेंडेड हो गया लेकिन आप इस बात का ध्यान रखें एज ब्लाइंड परसन जैसा यह उप्शन है तापको स्पेस दवा देना तक एक्स्पेंड हो जाए नहीं तो आगा स्पेस नहीं दवाओगे सीधा करोगे तो चैंज हो जाएगा आपका हो सकता है पीसी बोलना बंद कर दे तो इस ची दबाएंगे तभी कुछ काम का है नहीं तो सीधा तो अपने आप रिवर्ट हो जाता है चेंज हो जाता है स्क्रीन का सिस्टम अपने आपे तो पहले स्पेस दबाके सुन लें आपको जितना करना फिर अपलाई करें अपको पता ही है पोट्रेट और लेंड्सकेप तो स्क्रीन का स्तबाल कर सकता हूं अब इसके अंदर यह कह रहा है आप किसी भी जो है डिस्प्ले की सेटिंग कर सकते हैं अभी हमने एक जो हमारे लेप्टॉप का डिस्प्ले चल रहा है तो डिस्प्ले वन वन है अगर हम इस पर कोई भी दूसरा HDMI पोर्ट में दे रखा तो इसमें से दूसरे टीवी को करेंट करेंगे तो उसकी डिस्प्ले सेटिंग को आप यहां मैनेज कर पाएंगे यह डिस्प्ले अडेप्टर प्रोपर्टी जो इसको डिस्प्ले को ओन करती है उसकी प्रोपर्टी है इसकी इतनी है 59 आप इसे बढ़ाया घटा सकते हैं बैक करेंगे श्पेस दिस्प्ले संदीप किमार्जी 45 अपर मिल जाते हैं बैक करेंगे आपको बताया वाई है मेरा साउंड में को ज्यादा विश्यस आप्शन नहीं होते लेगिन फिर भी अगर देखना चाहे तो स्पेस दबादें यहाँ पर स्पीकर सेलेक्टेड है मारा स्पीकर वन अफ टू है स्पीकर रेडियो बटन नौट चेक्ट आप पेयर कर सकते हैं किसी भी डिवाइस को यहां से ब्लूटूथ के जरीए यहां से आप इसका वॉल्यूम यूट कर सकते हैं मैंने इसका शॉटकुट कमांड भी आपको बताया हुआ कि किस तरह से स्क्रीन पर हो स्क्रीन पर इसे लाज़े जा सकता है मोनो आप सेंटर में सारी आवाजों को लाना चाहते था आप इस पर चेक बाक्स चेक करेंगे आप यहां पर चूज कर सकते हो क्या कौन सा डिवाइस यूज करना तो मैंने माइक्रोफोन कर रखा है यहां से माइक के मॉल्यम को अड़िस्ट किया सकता है आपके फोन में कोई ट्रबल शूटिंग करना है तो यहां से किया जा सकता है यहां पर आपको आपको डिवाइस जो भी आपके आपके यहां पर ओल ऑप्शन मिलेंगे आपको किसको तरन आप तरन आउन करना वह सब चीजे मिलेगी करेंगे यह एप वाल्यम मिक्सर है आप किसी आप के वाल्यम को चेंज करना जाए जैसे जाते हैं एंवीडी की आवास कम रहे हैं इसकी रही म्यूजर्ण क कि आवाज ज्याता रहे हूं मॉजर्ण मलम करें यह सिस्टम का वाल्यम है आउट पूट डिवाइस जो है इसका वालिम इन्पूट डिवाइस का वालिम इसका वालियम क्लाप्स टुरी टिक है आप किसी का भी यहां से वालिम म्यूट या ओन या ओफ कर सकते जैसे अब एन्वीडिया चल रहा है और आप स्टूडियो तीन चीज़ें यहां पर ओनलाइन चल रही है तो तीनों का वालियम कम या ज्यादा म्यूट या जैसा भी मैं करना चाहूं कर सकता हूं यह देखें म्यूट अब बटन आप जिस एक को सेलेक्ट करोगे उसे म्यूट कर देगा वह यहां पर वालियम का स् यह बढ़ाए जा सकता है तो आप जैसा बढ़ाएंगे वैसा वालियम होगा रिसेट कर सकते हैं आप इसको डिफॉल्ट पर कोई गड़ बड़ हो जाए तो रिसेट कर दो करेंगे यहां पर आप माइक्रोफोन को सेट अप कर सकते हैं यहां पर मोर्साउंड सेटिंग में आपके वह प्लेबक डिवाइस जरुब ऑप्शन फुल जाएंगे जसे इस पर स्वेड बाहोगे न यह एगा यह प्रोपर्टी प्रोप्रटी प्रोप्रोप्रीट एज़ए फोंस पीकर यह स्पीकर की प्रोपर्टी है यह बैलेंस स्पीकर का यह एडवांस टैब है इसका इसको आप चाहिक रहें तो ठीक रहेगा नहीं तो आपको लेटेंजी ज्ज्यादगा मिलेगी स्पैशल साउंड को ऑप्शन होता है यह पर स्पैशलसांड फोर्माट मैंश्यां प्रोपीकाय उडिएंड उन वहां होप्लया तो यह कुछ आपको मिल जाए यहां पर माइक्रोफोन की सेटिंग आप कर सकते हैं चलिए बैक चलते हैं यहां पर आप किसी भी एप या किसी भी सेंडर से नोटिकेशन चाहते हैं तो यह प्रेस्ट है इसको कोई नोटिकेशन आपको नहीं मिलेगा अवक्ते हख आपको स्केशन करन लोट दिखा देट्यूक जड़िकेशन दिखा है वह मिलेगा कोई इन्कमिंग कोम जो आती है वह को लोग डिंखाहील्य के-ए नों डिखाही देगी यह दूनाट डिश्टब बटन है आप इसे अगर आउन कर देंगे तो आपको दूनाट डिश्टब मतलगे यह प्रोब दीन डी सर्विस चलो हो जाते हैं यहां पर इसकी सेटिंग देख सकते हो अब डून डाल सकते से रात के बारा बजे से सुवे च्छे बजे तक है जैसा भी आप चाहें यहां पर प्राइटी नोटिपीशन की प्राइटी कौन सी एप्लिकेशन की अप्लिकेशन की नोटिफिकेशन आपको पहले चाहिए आप जो एप के अंदर जो बैजिस होते हो हाइड रहे है या शो दिखाई देए जैसे अपने फोन में दिखाई देते हैं वह लाल सिट्टिक की दिखाई देती है वैसा नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन जो एप्लिकेशन यहां पर सारी एप्लिकेशन की लिए जो भी जिखाई देगी आपको जो चाहों कर सकते हैं और श्राण श्राण फ्रेटी यह फोकस फोकस के विशे में मैंने फड़ा सा क्तलि में खराश हो गया क्या पराज़ती हूं तो फोकस तस्प्ले फोकस के विशे मेंने बताया वह बदा वावसे तो कि देक लेते हैं इसमें कुछ खास सेटिंग नहीं होती है बस यह जो नोटिफिकेशन साही सबन्दीते है यह पावर और बैटरी यह बहुत आवशक्त चीज है प्रफ्री बैटरी प्रॉप इसे जो आपके डिस्पले हाई है तो इस ब्रॉप इसे प्रॉप इस परेंगे यह स्लीप की सेटिंगे जो एक्सपेंड करेंगे बैटरी पावर जब लैप्टॉप चल रहा है तो तीन मिनिट बाद मेरी स्क्रीन ओफ हो जाए तो आप इसे ऑफ याँ अगर प्लग इन हो मेरा लैप्टॉप तो जब चार्जिंग में लगा हो तो कितने देर स्क्रीन चले तो टैन मिनिट दे रखा यहां पर बैटरी पावर में मेरा डिवाइस जो है बैटरी 15 मिनिट बाद अपने आपी स्लीप मोड बें चला जाए तो यह चला जाएगा प्लग इन होगा तो आफ्टर अगर निस्क्री होगा तो उसके टैन मिट बाद स्लीप में चला जाएगा बैटरी पावर मोड बैलेंस है अब जिस पर भी करना चाहें उस पर कर सकते हैं तुक की आवाज आई तो बैटरी ज्यादा बचेगी हमारी मोड़ी थोड़ा बैटरी का लेंथ बढ़ जाएगा और तुक की आवाज आई बैलेंस्ट हो गया तो मीडियूम बैटरी चलेगी जितना चलनी चाहिए बैटरी पावर कब चालू बैटरी पावर ओन कब सेप मोड का बाज ओन हो जाए 20 प्रसेंट जब बैटरी रहे लैटोप की तब बैटरी यूज इस सो बैटरी लेव प्रूपिंट पर यह पर आप का नाम डालो बताएगा कितनी परसेंट बैटरी उस कर रहा है प्रसेंट है यूज परसेंट है यूज फोन एटी परसेंट है यूज फोन बैटरी परसेंट है यूज आपने शाब से कर सकते हैं यह स्टोरेज है इसका स्टोरेज तो आप समझते ही है इस पर अभी प्रोसेसिंग हो रहा है यहां पर यह ओटमेटिकली स्पेस भी खाली करता है ज्यादा कोई टेंपरेडी फालतों की फाइलेंस के अंदर अप्लोड हो तो जो सी क्लीन फाइल होता है वो से रेकमेंडेशन का उप्शन ओन होता है अगर यह से करना हो तो सुर्ज प्राइबा क्तरशि우드 फिर को प्रिप्रिय शवस्वाड़ को ऑनले कि रिख भी खुऑ मॉर्डर्री 250 ल ई टスト edition 6GB की डिस्क के बारे श्यम बता रहा है यहां से इस्क की प्रापर्टी देख सकते हैं यह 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 सारा इसका प्रापर्टी बता रहा है स्काइब करेंगे यह सब कुछ स्टाइब करेंगे चांगे चल्येए यहां से मैंने कर सकते हो यहां से कर सकते हो यह नियर भाइ शेरिंग है इसका क्या आड़ते देख लेते हैं यह आप जिसको भी ओन करना चाहिए वह न कर सकते हैं यहां से आप इसका नाम चेंज कर सकते हैं यह प्राइविस स्टेटमेंट हैं बस इतना ही कुछ ऑप्शन है यह मल्टी टास्किंग का उप्शन है यह पर इस पर इस पर इस नाप बिंडो और टो अपने लियाओ को सेट करता है यह ओल सेटिंग इस पर चेक करना चाहें तो यह इतने को काम की चीज नहीं है आप स्क्रीन को स्प्लेट भी कर सकते हैं स्प्लेटिंग माइ स्क्रीन लिंग कैसे यूज किया दाता है उसके विशे में है यह एक्टिवेशन है आपका विंडो एक्टिवेशन के विशे में है यह एक्टिवेशन इसके बारे मोबल सेटिंग करना हो तो चेंज बटन चेंज बाइशन से अक्टिवेशन से अक्टिवेशन से अक्टिवेशन सेटिंग कर सकते हैं आप कोई भी इश्यों हो तो आप यहां से पहले वो पूछेगा आपसे उसके बाद ही रन करेगा यहां पर ट्रॉटिंग की जो इस्ट्री आपकी पहले की वो दिखाई देगी यह रिकवरी है तो रिकवरी के अंदर हम देखिए एक तो यह option है कि आप सारी फाइले डिलीट कर दे और अपनी विंडोस को रिइंस्टाल करें तो और दूसरा है यह एक रिस्टार्ट सेटिंग होता है पूरी सेटिंग रिस्टार्ट कर देगा यह यह भी कर सकते हो यहांब यहां से हेल्प ले सकते हो बैक करेंगे यह प्रजेक्टिंग तो इसको प्रोजेक्ट करना चाहते हो तो इससे यहां से किया जा सकता है यहां पर पिसी का नाम ने चेंज कर सकते हो बस इतना ही ओप्शन होता और कुछ है नहीं इसमें सिस्टम डेस्क्टप मैक्रसाफ वंड्राइब विदोस अपलिस्ट इस संदी किमार्जी 40 विस्ट इस सांट नोडिफिकेशन फोकस और स्टॉर्प प्रजेटर मोटेस्टाप 13 आपके रिक्वाइर करेंगा यह विंडो के अंदर शिस्टम डिया आप रिमोट डेस्टोप कर सकते हैं नेटवर्क पर कौन करेगा एकसेस तो वो उसके लिए यहां से ओपन करेंगे आप यहां पर सपोर्ट के लिए हैं सेटिंग अप कर सकते हैं इसके विश्यम का भी फिर विस्ट रिडियो बनाएंगे करेंगे बहुत जुरुरी है यह बहुत अची चीज है कि आप अपने डेटा को पेस्ट कर सकते हैं जैसे यहां से डेटा आपने उठाया आपके फोन मैक्रिशॉट का अकाउंट लॉग इन है मॉफिस से कोई डेटा कॉपी किया यहां पर आ जाएगा वो सीधा यह अच्छा स सिस्टम में यह प्राइब सिस्टम में यह प्राइब सिस्टम में इस इस वीडियो में बना कर दूंगा आपको बहुत अच्छा आपको मज़ा आएगा यहां पर यह अब आउट सेक्शें है यह डिवास की सपेसिपी केशन है आपर आपको मिल जाएगी आपर ओल सेटिंग सेटिंगी हो विज ब्स सेसिटिंग को बदूट इस इस अपर दूबटन शोल सेटिंग सब्सेटिंग सब्सुप्सर शर्वससे सपरीमिक Microsoft Software Licensed Terms Link, Support Grouping, Show All Settings Button Expanded, Online Support Link, Related Grouping, Product Key and Activation Grouping, More Button, Remote Desktop Grouping, Device Manager Group, BitLocker Grouping, Get Help Grouping, Get Give Feedback Grouping, Back Button BitLocker भी आपको इनसे मिलेगा तो यह कुछ इसकी System की Setting थी अब हम अगले वीडियो में इसकी Microsoft 3.1 Windows Update List, Display 1 of 15 Windows 1 Drive, Backup, Microsoft Desktop 7, System Button 1 of 1 Bluetooth and Devices जो है वो तो आपको पता ही है कैसे सेट करते हैं वो मैं बता दूँगा अगले वीडियो में इन्ट्रक इंट्रनेट है इन चीज को समझने के लिए हम अगले वीडियो में बात करेंगे आश्या आपको हमारा वीडियो समझाया होगा कि सिस्टम सेटिंग जो है बहुत बड़ी होती है तो उसको समझाना बहुत ही आलग हिसाब था तो मैंने का इसके लिए पर्टिकुलर आप लोगों को वीडियो बना के देंगे तो आश्या आपको विंडोस 11 की सेटिंग कुछ समझा ही होगी इस तरह से सिस्टम सेटिंग क को इस्तबाल करते हैं और किस तरह से क्या-क्या ओप्शन आपको मिलते हैं वैसे आपको शॉटकुट कमांड बता दूगर बैटरी का आपको पता लगवाना है कि आपको फोन में कि लैट्टोप में कितनी बैटरी बची है तो इंसर्ट प्लस भी दबाएंगे आप 66 परसें सब्सक्राइब से आप पैटरी का सिती सुन सकते हैं आशा आपको पसंद आया होगा वीडियो अपनी परतिक्रिया दीजिएगा और अपने विचार हमें बताएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा